अस्सलाम कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थर्सडे वाले दिन मैं फ्राइडे समझ के स्कूल चली गई और ये मेरी उम्मीद थी कि जुम्मे वाले दिन सैटरडे आ रहा है तो मैं घर पे बैठूंगी, यानी एक दिन स्किप हो गया मेरी लाइफ से। तो ये मेरी फीलिंग्स थी, लेकिन जब मैं स्कूल पहुंची तो मुझे पता चला आज तो थर्सडे है। एनीवेज, जो बहन ने ये कमेंट किया था कि ड्रेसेस तो आप इतने ज़्यादा स्टिच करती हैं, पहनती तो इक्का दुक्का ही हैं, तो वो बहन ये देख लें कि मैं कोई डेली व्लॉगिंग नहीं करती कि मैं क्या पहन के स्कूल जा रही हूँ, मैंने कौन सा ड्रेस वेयर किया और मैं मार्केट गई हुई हूँ। अव्वल तो मार्केट के चक्कर में बहुत कम ही लिया करती हूँ। अच्छा, इसके साथ ना ऑर्गेन्जा का यही दुपट्टा था और ये टू पीस ही मुझे ड्रेस मिला था। इसके बाद ये वाली नेक लाइन मैंने स्कूल से आने के बाद बनानी थी क्योंकि काफ़ी दिन हो गए थे मैंने कोई वीडियो ही नहीं पोस्ट की थी। और इस तरह हो जाता है क्योंकि मेरा काम थोड़ा सा बहुत ज़्यादा बढ़ गया हुआ है, मेरे प्रोजेक्ट्स इतने ज़्यादा हैं मेरी कंप्यूटर स्टडीज़ के ऊपर कि मुझसे हिम्मत ही नहीं होती कि वीडियोस बना पाऊँ। अच्छा जी, ये जो नलकियाँ लेके आई थी इसमें से मैंने मैच करने की भरपूर कोशिश की इस ड्रेस के साथ, लेकिन इसमें से एक भी मैच नहीं हुई क्योंकि इसमें वो कलर ही मौजूद नहीं है। <laughs> अच्छा, जब मैं ये ड्रेसेस लेकर आती हूँ ना तो ये मैंने कहीं ना कहीं नलकी पहले ही मंगा के रखी हुई होती है और नलकियाँ वो एक थैली में मैंने डाल के मशीन का जो हिस्सा होता है ना लंबा सा पीछे की तरफ जहाँ से धागा निकल के आ रहा होता है वहाँ पे टांगी हुई होती है। तो ये वाली मैंने नलकियों का डब्बे उठा के रख दिए क्योंकि इसमें से कोई मैच नहीं हुई। ये आपको जो क्लिप्स नज़र आ रहे हैं ये थर्सडे अफ्तारी से पहले के। तो मेरी कोशिश थी कि वीडियो को एटलीस्ट मैं अफ्तारी से पहले कंप्लीट कर लूँ। ਖਲਾਰੇ ਵੇਖ ਲਓ ਤੁਸੀਂ, बस मेरे हाल है मेरा। तो अभी छः बजने में थे पाँच दस मिनट और छः बज के चालीस मिनट पर रोज़ा खुलना था। फिर इसके बाद मुझे यहाँ से फिरकी निकालनी थी क्योंकि मुझे बॉबिन भरनी है, क्योंकि सबसे मुश्किल काम सिलाई के अंदर मुझे बॉबिन भरने का और मशीन के अंदर धागा फिट करने का लगता है। इसके बाद जनाब मैंने यहाँ से काम करना शुरू किया और अगली दफ़ा मैंने एक ऑर्गेन्जा का भी कंप्लीट करना है कुर्ती को, तो उसके लिए मैं फोर्टीन नंबर की नीडल लगा के फिर चेक करूँगी, फिर मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आया हमें फोर्टीन नंबर लगाना चाहिए कि नहीं। नल की रीढ़ी चली जान रही। अच्छा जी, यहाँ अपने जितना काम जो पाइपिंग तक का था वो तो मैंने अफ्तारी से पहले पूरा कर लिया था। इतनी देर में बच्चे बाहर प्लेटें वलेटें सजा रहे थे। बच्चों को बड़ी एक्साइटमेंट होती है रोज़ों की। मेरे वर्गी बंदी ਨੂੰ सिर्फ रोटी भी ਲੱਭ जाए तो मैं कहती हूँ अफ्तारी हो गई, क्योंकि मेरा बचपना भी <laughs> ऐसे ही गुजरा है जैसे आज के बच्चों का बचपना गुजरा है। बहरहाल जी, इसके बाद फिर मैंने ये कंप्लीट किया। अब मैं आपको रुदाद सुनाती हूँ कि मेरी अम्मी की तरफ से मुझे माशाल्लाह कितनी डांटें पड़ती हैं। अच्छा, हुआ ये है कि एक बहन का कमेंट आया था कि kundy wali shalwar जो खड़ी शलवार मर्दाना टाइप की होती है उसकी cutting भी बता दिया करें। बहुत सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को dressing mania पे शेयर की हैं, आप लोग बहुत पीछे जाके वीडियोस देखते नहीं हैं, रीसेंट वीडियोस जो होती हैं उसको आप देख लेते हैं। अच्छा, इसके अलावा एक और चीज़ आप लोगों को बतानी है कि एक बहन का कमेंट आया कि आप लोग सिर्फ कॉटन के कपड़ों के ऊपर काम कर दिया करते हैं, बहुत आसान होता है उसे हैंडल करना। क्या आपने आठ सौ बीस पच्चीस जितनी भी वीडियोस मैंने अपलोड की हैं dressing mania पे कभी पीछे जाके देखा है?
कि मैंने किस तरह की वीडियोस के ऊपर काम किया है। देखिए, हर चीज़ का एक टाइम होता है। कराची के अंदर इतने रेशमी कपड़े नहीं पहने जाते, तो फिर उसके ऊपर मैं इतना काम करके क्या ही दिखाऊँ आपको कि वो कपड़े पड़े रहे। लेकिन एक वक्त आया था जबकि मैंने मैक्सीज़ भी आप लोगों से शेयर की हुई हैं। मैंने यहाँ पे व्लॉग के चैनल के ऊपर भी ऑर्गेन्जा के कपड़े, फैंसी शिफॉन के कपड़े, हर चीज़ आप लोगों से शेयर की हुई है। तो बिना तहकीक किए, बिना देखे इस तरह के कमेंट्स मेरा नहीं ख्याल कि किसी को करने चाहिए या किसी पे ब्लेम करना चाहिए। मैंने आपको लीलन से लेके, शिफॉन से लेके, ऑर्गेन्जा से लेके, जो वो मखमल का कपड़ा होता है, क्या बोलते हैं उसको, मेरे जहन से निकले, हालांकि पहनती नहीं, वो तीन साल हो गए हैं, वो ड्रेस वैसे का वैसे ही पड़ा है, मैंने एक दफ़ा भी वेयर नहीं किया, आप लोगों के कहने पे मैंने वो बनाया है। तो बताने का मकसद ये है कि कमेंट करने से पहले बहुत दफ़ा सोचा करें, हर बंदा अपने हिसाब से बहुत अच्छी मेहनत कर रहा है। इस तरह के तनकीदी कमेंट्स मुझे बिल्कुल अजीब से लगते हैं कि आप लोगों को पता है कि क्या चीज़ हम लोगों ने की क्या नहीं, तो फिर उसके बावजूद आप जस्ट रिसेंट वीडियोस देख के जजमेंटल हो जाते हो। बहरहाल जी, ये गला यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब बारी आती है कि अम्मी जो है ना माशाल्लाह से आजकल मुझे इतना डांट रही हैं, इतना डांट रही हैं कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। इसलिए नहीं डांट रही कि मैंने खाना नहीं खाया, या इसलिए नहीं डांट रही कि मैंने नींद नहीं पूरी की। उनके बच्चे माशाल्लाह सारे बाहर हैं, और जब वो बाहर हैं तो उन सब की टेंशन aneela के ऊपर निकलती है, उन सब का नज़ला aneela पर निकलता है। फ़लाने दी कॉल नहीं आई, फ़लाने नाल तू गल नहीं की, फ़लाने नाल मेरी, हालांकि मैंने अम्मी को अलहदा व्हाट्सएप बना के दे दिया <laughs> कि अब मैं अवेलेबल नहीं हूँ तो आप इसके ऊपर बात कर लिया करें। लेकिन बस क्या ही करें, अब ये मुझे समझ में नहीं आती कि बच्चे इतने बिज़ी कैसे हो जाते हैं कि माँ जो है ना मुझे ही डांटती रहती हैं हर वक्त, और फिर मेरा जो है ना वो फिर दिमाग पूरे का पूरा ही <laughs> घूम जाता है कि मैं क्या करूँ कि हर बच्चे की अपनी माशाल्लाह ज़िंदगी है, लेकिन माएँ माएँ होती हैं। अच्छा, इतने दिनों से अब ये हो रहा था कि मुझे कह रही थी मुस्तकिल कि मेरी शलवारें, अम्मी को ना फ्रीक्वेंट यूरिनेशन होती है रात के टाइम, तो उन्हें शलवारों की अशद ज़रूरत होती है एक्स्ट्रा ड्रेसेस के अलावा भी ना। तो अब इनकी शलवारें गई फट। अब मैं कहती हूँ घर के अंदर और भी तो बंदे आपको कपड़े ला के दे सकते, कहते हैं नहीं तू ही जाना बाज़ार, तू ही लेके आना। इनके हर काम तकरीबन ये वाले जो होते हैं ना, सब्ज़ी वगैरह ग्रॉसरी वगैरह तो भाभी कर देती हैं, बहुत सारे दूसरे काम भी कर देती हैं, लेकिन हमारी अम्मी के काम बहुत ज़्यादा है। अब शलवार का कपड़ा ये ढाई मीटर लेके आई हूँ और यहाँ पे मैं दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। वीडियो मैंने इसलिए तेज़ कर दी है कि इसको धीरे चलाती ना मेरा दम घुट जाना था वॉइस ओवर करते हुए। अम्मी के शलवार की लेंथ जो बननी है ना वो थर्टी सिक्स इंचज़ बननी है, लेकिन इसमें मैंने तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है। अच्छा, kundy wali shalwar के लिए सबसे पहले हम लोगों को इसके पांचे की cutting करनी पड़ती है, जो साइड होती है ना जहाँ पे पांचा बनता है। तो इस कपड़े का अर्ज़ तकरीबन चालीस इंच का है और ढाई मीटर। एक चीज़ याद रखिएगा कि इस तरह की शलवार मीटर के हिसाब से कपड़े में बनती है, ढाई गज़ में नहीं बनती। तो छत्तीस इंच क्या ही लेंथ होती है, तो मैंने छत्तीस में ढाई इंच इसलिए एक्स्ट्रा ऐड किया है कि ऊपर नेफा फोल्डिंग ढाई इंच आ जाएगी और हाफ इंच नीचे जब हम पांचा फोल्डिंग में करेंगे तो उसमें आ जाएगा। सबसे मुश्किल काम कि इतने लंबे कपड़े को इस टेबल के ऊपर बिछा के कैसे ही बैलेंस करती मैं। तो यहाँ पे मेरी आदत है हमेशा कि मैं दो जगहों पे निशान लगाती हूँ। जब भी मैंने अम्मी की शलवारें cutting करनी होती हैं तो cutting करने के लिए मैं फ़्लोर पे बैठ जाया करती हूँ, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत इस सेंस में होती है कि कपड़ा पूरे का पूरा खुला रहे।
अब मैंने शलवारें काट के दे दी हैं। अब देखती हूँ कि कोई घर च सी दिंदा नहीं तो फिर घर जो मैं वापस आना ना तो अम्मी ने मैनू कहना ਹੁਣ ਕੱਟ ਦਿੱਤੀਆਂ ਤੇ ਸੀ ਵੀ ਦੇ। अल्लाह, आपको नहीं पता मैं क्या ही बताऊँ आप लोगों को कि मुझे कितनी कोई बातें सुनने को मिलती है। मुझे कभी भी अम्मी की तरफ से अप्रिसिएशन नहीं मिली कि मेरी बेटी जो है ना वो जॉब करके आई है, थकी होगी, उन्होंने बस कम चाहिए होंगे। अच्छा जी, होती हैं सब कुछ माएँ ऐसी भी होती हैं और सभी ऐसी होती हैं। <laughs> और मैं इस वीडियो के तवस्सुत से अपने बहन भाइयों को भी ये कह रही हूँ कि उनको ना हर दूसरे दिन तीसरे दिन इनसे इन टच रहने की कोशिश क्या करो। इतनी मसरूफियत किस काम की, <laughs> सारी डांटें aneela को पड़ रही हैं। अच्छा, यहाँ पे जो पाइंचा है ना वो मैं क्या कोशिश क्या करती हूँ कि पंद्रह इंच चौड़ा कट कर लूँ, क्योंकि अम्मी का पाइंचा जो बनता है वो अट्ठारह यानी आठ आठ दूनी सोलह, आठ इंच या साढ़े आठ इंच का बनता है। तो पाइंचे की चौड़ाई मैं इसलिए कम रखती हूँ कि कुंदे का पूरे का पूरा कपड़ा रख दिया करती हूँ। तो यहाँ से मैंने फिर क्या किया था कि पंद्रह इंच की चौड़ाई के ऊपर मैंने तीन चार जगहों पे निशान लगा के जो फोल्डेड हिस्सा है उससे एक्स्ट्रा कपड़ा निकाल लिया है ताकि हम पाइंचे के नीचे लगा लें। तो अब इस तरीके से मैं निशान लगा रही हूँ और वीडियो की स्पीड कुछ ज़्यादा ही तेज़ हो गई है। <laughs> और फिर इसके ऊपर ना मैं सीधे निशान लगाऊंगी। मेन मसला यही है कि जब मैं फ़्लोर के ऊपर cutting कर रही हूँ तो मेरे पास पीनी अवेलेबल नहीं होती। वो इस वक्त सोई हुई थी जिस वक्त ये वीडियो बना रही थी। ये सहरी के बाद के मनाजिर आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं। <laughs> फिर इसके बाद मैंने अच्छा देखो जी, आज मैंने फिर दोबारा वही ड्रेस पहना। ये जब तक अभी थोड़ी बहुत सर्दी है ये घिसे पिटेगा, फिर इसके बाद इसको मैं ख़त्म कर दूँगी और अगली सर्दी में मैं कोई नया <laughs> पहनूंगी और वही रिपीट करती चली जाऊँगी। तो मेरे कपड़ों के ऊपर ज़्यादा तनकीदें ना किया करें, मुझसे नहीं इतने ज़्यादा फैंसी। और मुझे वैसे भी ना थोड़ा सा ये है कि जो बाहर के कपड़े होते हैं ना वो बाहर के रहने चाहिए। <laughs> अभी क्या ही करूँ। और दूसरी एक और चीज़ बताऊँ मैं आपको, मेरे बहुत सारे ड्रेसेस ऐसे होते हैं जो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। मेरी बहन है, वो जब देखती हैं तो वो कहती हैं ये भांजी के लिए रख लो इस तरीके से। तो बहुत सारे ऐसे हैं जो आपको सिले हुए नज़र आए हैं, वो मेरे रहे ही नहीं, ऐसा भी हो जाता। अभी कितने सारे और निकल जाएंगे। तो ऐसा ही है, इसी तरीके से चलता है। अब ये समझें कि ये ड्रेसेस मैं अपने लिए बहुत ज़्यादा नहीं स्टिच करती हूँ, इतनी ज़्यादा वो नहीं है मेरी <laughs> औकात के पहन पहन के बंदा जाता रहे। तो अब हम क्या करेंगे, और वैसे ही मुझे बड़े सिंपल कपड़े पहनने की आदत पड़ गई है, यानी जीन्स पैंट्स के साथ कुर्ती पहन के बुरका ही ऊपर पहनना होता है। अच्छा जी, अब बारी आती है कि हमने कुंदे जितने तैयार करने होते हैं उसमें हाफ़ इंच का मार्जिन ज़रूर एक्स्ट्रा करें। वो थर्टी नाइन था, थर्टी नाइन है ना, हाफ़ इंचज़ हो गया। और इसके ऊपर जो आसन आएगी फिफ्टीन इंचज़ आसन तैयार चाहिए, तो उसमें मैं फोर इंचज़ एक्स्ट्रा डालूँगी। फोर इंचज़ एक्स्ट्रा डालने का मकसद ये है कि ढाई इंच ऊपर से हमारा इलास्टिक मार्जिन जाएगा और बाद में जब हम म्यानी की सिलाई लगाएंगे उस पर एक्स्ट्रा मार्जिन निकाल देंगे। और इसके बाद जो हमने कुंदे की लंबाई रखनी है, इसको कुंदा कहते हैं, कुंदे की जो लंबाई रखनी है वो thirty nine and half inches रखनी है, यानी जितना पाइंचा होता है उससे कुंदा तकरीबन तकरीबन हाफ इंच एक्स्ट्रा रखा जाता है।
एक तरफ इसकी लंबाई पहले मैंने आसन मार्क की है 19 इंचेस और फिर मैंने 39 एंड हाफ़ इंचेस मार्क किया। दूसरी तरफ मैं 39 एंड हाफ़ इंचेस पहले मार्क करूँगी, यानी आसन की तरफ कुंदे की लंबाई होगी और दूसरी तरफ के जो कुंदे की लंबाई थी उसके सामने आसन की लंबाई होगी। उम्मीद करती हूँ ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अब मैं इसको कर लेती हूँ स्ट्रेट, और स्ट्रेट करने के बाद अब मैं आपको इसको काटू काटू करके दिखाती हूँ ताकि छेती छेती कम मुके। अच्छा, मैंने दोनों शलवारें सुबह काट दी थी और मेजरमेंट्स देख के मैंने भाभी को समझा दिया था। मेरे ख्याल में भाभी सिएंगी ये कपड़े, भाभी का भी तो बहुत सारा काम होता है ना। अम्मा हमारी कहती हैं कि बस मैं जो काम किया ना मैंने फ़ौरन करके दे चलो, और उन्होंने एकदम से अलार्म बजाया है। पहले कहती तो साथ साथ सिलते रहते, और दो दो इंच ही मैंने एक्स्ट्रा की तरफ रख के अंदर की तरफ ये हल्की सी गोलाई ऊपर से शलवारों की सही रहती है, और इसको इस तरह तिरछा स्केल से मिला देना। अच्छा, मैंने बचपन में अपनी खाला को देखा था, एक तरफ निशान लगा के यूँ घुमा के दूसरी तरफ लाया करती थी। अच्छा, गुड्डी काट शलवार का भी, गुड्डी काट शलवार मैंने अम्मी से पूछा तो अम्मी कहती हैं वो खड़ी शलवार ही तो होती है जिसके अंदर पंचे और कुंदे नहीं होते। इसके अलावा और कौन सी गुड्डी शलवार होती है? एक बहन ने, एक आंटी थी, उन्होंने मुझे कहा था कि वो सिखा दो, क्योंकि बचपन में अम्मी ने मुझे सिखाई थी एक और तरह की, पता नहीं अजीबो गरीब सी शलवार थी जिसकी एक तरफ कुंदा होता है, एक तरफ सीधा कपड़ा होता है, वो कपड़ा कम होता है। तब मेरी अम्मी मुझे एक्सपेरिमेंट्स कर करके बताती रहती हैं, लेकिन चूँकि ये मेजरमेंट करके नहीं करते थे ना अम्मी लोग, तो फिर मुझे थोड़ा समझ में भी नहीं आया था। बहरहाल जी, बातों बातों में शलवार की हो गई है काटू काटू, और दुआ करें आज के दिन ये सिल जाए <laughs> और मुझे मज़ीद कुछ डांटना पड़े। और अब हम इसको करते हैं इस तरीके से, और यहाँ से ये तो हिस्सा खुला ही है ना, तो दूसरी तरफ एक हिस्सा फोल्डेड है, उसको हमने काटू काटू करके सेपरेट कर लेना है। आय हाय, इत्थों ते पहले वखरियाँ कर छड़ा। ये एक्स्ट्रा कपड़ा था ऊपर जो मैंने मार्क किया हुआ था, इसीलिए देखें ढाई मीटर में हार्डली छत्तीस इंच लंबी की शलवार बनी है। अब हम इसको कर लेते हैं करके काटू काटू। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जब हमने इसके साथ पाइंचे को स्टिच करना है तो जो हिस्सा हमारे पास कन्नी वाला है वो कन्नी को कन्नी से मिलाया करें। आपने अक्सर जेंट्स टेलर्स को भी देखा होगा, फिर उससे ओवरलॉक की बचत हो जाती है। और जो इलास्टिक डालने के लिए हम सुराख बनाते हैं वो कोशिश किया करें कि कन्नी वाली साइड पे, जेंट्स में तो दोनों तरफ बनता है, अम्मी की अम्मी के लिए मैं एक ही तरफ बना दिया करती हूँ। ये सब कुछ था जो मुझे आपसे शेयर करना था। आ, कोई बात बुरा मनाने की ज़रूरत नहीं है, ये वो लोग रिलेट कर सकते हैं जो बाहर के मुल्कों में अपने अपने कामों में बिज़ी हैं और पीछे वालिदैन होते हैं तो उनके लिए टाइम बहुत कम निकल पाता है। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। रब रखा, फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफिज़।